हाय फ्रेंड्स, मैं हूं रक्षा और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi.
आज हमारी रसोई में बनने जा रही है बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पनीर, जिसे हम बिना दूध और बिना मिल्कपाउडर के बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे हम बनाने वाले हैं मूंगफली से। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, 2 कप मूंगफली को पानी में भिगो करके रख देना है, कम से कम 3 से 4 घंटे के लिए। आप चाहे तो इसको ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। तो ये कच्ची मूंगफली है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, हमें कच्ची मूंगफली ही लेनी है, रोस्टेड मूंगफली नहीं लेनी है। मूंगफली अच्छे से फूल चुकी है तो इस मूंगफली को ट्रांसफ़र कर लेते हैं हम एक ग्राइंडिंग जार में। इसमें डालेंगे हम आधा कप के करीब पानी और अच्छे से मूंगफली को पीस लेंगे, यानी कि इसका फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बन के तैयार हुआ है। अब इस मूंगफली के पेस्ट को ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बड़े से बाउल में और बाकी की बची हुई मूंगफली को भी इसी तरह से पीस लेंगे। अब इसमें हम लगभग 2 गिलास के करीब पानी और डालेंगे। 2 कप हमने पीसने में इस्तेमाल किया है पानी और 2 गिलास हम और डाल रहे हैं। अगर पानी की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी तो आप टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हम पनीर बना रहे हैं, जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। पानी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं मूंगफली का एकदम पतला सा दूध बनके तैयार हो चुका है। लेकिन ये अभी मूंगफली का दूध परफेक्ट नहीं है, क्योंकि इसमें मूंगफली के बहुत सारे कण हैं, जो भी पार्ट हैं वो सारे इसमें हैं, छिलके वगैरह। तो हमें इसको एकदम अच्छे से छानना होगा ताकि प्योर दूध मूंगफली का हमें यहाँ पर मिल सके। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, एक छन्नी ले ली है, उसके ऊपर एक पतला सा कपड़ा लगा लिया है। तो थोड़ा थोड़ा सा हम दूध डालते जाएंगे और इसको अच्छे से छानते जाएंगे। ये बहुत ही ईजिली छन जाता है, बस कपड़ा आप पतला लीजिएगा। तो इससे क्या होगा, जो भी मूंगफली का पार्ट है, मोटा पार्ट है, जो एक्स्ट्रा की चीज़ें हैं जैसे छिलका हो गया, वो सारा इससे निकल जाएगा और प्योर मूंगफली का दूध हमें मिल जाएगा। प्योर नहीं कह सकते, इसमें पानी ऐड है, बट हमें बनाना है पनीर। हमें दूध का इस्तेमाल और किसी चीज़ में तो करना नहीं है, हमें पनीर बनाना है, तो पानी इसमें मिला है, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो बस इसी तरह से अच्छे से दबा दबा करके हमें इसको बढ़िया से छान लेना है। और ये देखिए हमारा जो पनीर का ऊपरी पार्ट है वो सारा बच गया है, तो इसको आप फेंकिएगा मत। इसमें चीनी वगैरह डाल करके अच्छे से भून करके मूंगफली का हलवा या मूंगफली की बर्फ़ी बना के आप तैयार कर सकते हैं, जिसको मूंगफली कतली भी बोलते हैं। मेरी चैनल पर ऑलरेडी ये रेसिपी पड़ी हुई है, आप जाके देख सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं मूंगफली का काफ़ी अच्छा दूध बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है, इसमें कोई भी मूंगफली के पार्ट नहीं है। अब चलते हैं फटाफट से हम गैस की तरफ। अब हम क्या करेंगे, ये जो मूंगफली का दूध है ना, इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक कढ़ाई में।
कढ़ाई में, भगोना में, किसी भी चीज़ में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब इस दूध में हम बढ़िया सी एक उबाल आने देते हैं, यानी कि दूध को उबलने देते हैं। फ्रेंड्स, मेरी आपसे यहाँ पर एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे ज़रूर दबाइएगा। पसंद ना आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन करिएगा ज़रूर। अब हमने यहाँ पर ले लिया है विनेगर। आप यहाँ पर चाहे तो नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं 1 चम्मच विनेगर ले रही हूँ और इसमें 2 चम्मच डालूंगी पानी। अच्छे से पानी और विनेगर को मिक्स कर लूँगी। विनेगर क्या होता है, इसको सफ़ेद सिरका बोलते हैं, जो हम लोग चाउमीन वगैरह में इस्तेमाल करते हैं ना, ये वही होता है। इससे दूध जल्दी फट जाता है। ये सेम काम नींबू का रस भी करता है। थोड़ा थोड़ा सा करके विनेगर को डालेंगे और अच्छे से चलाते जाएंगे। जब आपको विनेगर को डालना है तो गैस की फ्लेम हाई कर लेनी है। इसलिए कर लेनी है क्योंकि ये मूंगफली का दूध है तो थोड़ा सा इसको हाई फ्लेम पर फाड़ना होता है। ये स्पेशल टिप है, इसलिए ध्यान रखिएगा। और आप देख सकते हैं जो मूंगफली का दूध है बहुत अच्छे से फट गया है। इससे जितना भी पनीर है वो देखिए किस तरह से दिख रहा है, यानी कि जो छेना है। अब इससे हम छेना को अलग करेंगे और इसकी बनाएंगे पनीर। तो वापस से हमने एक इस छन्नी ले ली है, इसके ऊपर फिर से हम वही पतला सा कपड़ा रखेंगे और ये जो छेना है ना इसको हम कपड़े में डालेंगे। ऊपर से हम इसमें ठंडा पानी डाल देते हैं, इससे एक तो छेना ठंडा हो जाएगा और ऊपर से इसमें जो विनेगर का टेस्ट है वो भी चला जाएगा। नींबू डालेंगे तो नींबू की खटाई भी चली जाएगी, तो धोना ज़रूर है। अब बस इसको ना हम अच्छे से पोटली बनाएंगे और दबा दबा करके जितना पानी है वो सारा निकाल लेंगे। ये हमारी फाइनल स्टेज है पनीर के बनने की, ठीक है। तो अच्छे से दबा दबा करके इसको दबाना है ताकि सारा पानी निकल जाए। अब बस इसको हम इस तरह से थोड़ा सा चपटा करेंगे। इसके ऊपर हम कोई भी हैवी बर्तन रख देंगे। इससे क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो धीरे धीरे रिस रिस के सारा बाहर आ जाएगा। तो लगभग हम 15 से 20 मिनट के लिए इसको रख देते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स 15-20 मिनट बाद हमारा जो मूंगफली का पनीर है बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको खोल करके चेक कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट, हाई प्रोटीन और विटामिन से भरपूर ये पनीर बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है। तो वैसे तो आप दूध का पनीर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दो ऑप्शन है, अगर हेल्दी खाना हो तब आप ये पनीर बनाइए और दूध ना हो घर पे, पनीर खाने की इच्छा हो तब भी आप ये पनीर बना सकते हैं। तो इस बार ट्राई करिए मूंगफली का ये स्वादिष्ट पनीर। अब मैं आपको ना फटाफट से इस पनीर से सब्जी बना करके भी दिखाऊंगी बिल्कुल देसी अंदाज में। तो सबसे पहले तो आप पनीर का टेक्सचर देखिए कितना परफेक्ट आया है। ऐसा नहीं है कि ये पनीर फैल रहा हो, मूंगफली का है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी चेक नहीं कर सकता कि ये आपने पनीर मूंगफली से बना के तैयार की है। पनीर हमारी बन चुकी है। चलिए इससे देसी अंदाज की सब्जी बनाना बताऊंगी। यहाँ पर एक पैन में हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम सारे पनीर के पीसेस को डालेंगे और बढ़िया सुनहरा होने तक तल लेंगे। यहाँ पर मैं एक स्पेशल टिप बताऊंगी जिससे पनीर की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं नीचे वाली किचन में शूट कर रही हूँ क्योंकि ऊपर लाइट की कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, लाइट नहीं आ रही है, इन्वर्टर डिस्चार्ज हो गया था, ठीक है। तो थोड़ा सा क्वालिटी में आप कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा।
चलिए, यहाँ पर पनीर बिल्कुल सुनहरी हो चुकी है। अब इस गरम-गरम पनीर को क्या करना है आपको, ठंडे पानी में, अगर फ्रिज का ना हो तो नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं, लेकिन फ्रिज का है तो और बढ़िया है। उस पानी में आपको ट्रांसफ़र कर लेना है। इससे क्या होगा, पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाएगी, एकदम नरम होता है ना। फ्राई करने के बाद पनीर खिंची खिंची सी हो जाती है, च्यू च्यू सी, तो वो चीज़ नहीं रहेगी, एकदम सॉफ्ट पनीर रहेगा। और फ्राई करने से इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। अब एक पैन में हम पानी डालेंगे, 4 टमाटर डालेंगे, 2 चम्मच डालेंगे साबुत धनिया और 5-6 हमने यहाँ पर सूखी लाल मिर्चें ले ली है। ये मिर्च तीखी नहीं है इसलिए मैं ज़्यादा ले रही हूँ। ये इस मिर्च से क्या होगा, सब्जी में कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो हमारे यहाँ ये देसी सब्जी बहुत पसंद की जाती है। जब भी हमारे यहाँ पार्टी वगैरह होती है ना, तो इसी तरीके से पनीर को बनाया जाता है। हमने सभी चीज़ों को अच्छे से उबाल लिया है। अब बस गैस को हम बंद कर देते हैं और इन सभी चीज़ों को हम एक स्ट्रेनर में निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हम टमाटर भर अलग कर लेंगे और टमाटर का छिलका भी अलग कर लेंगे। बाकी दोनों चीज़ों को हम एक साथ में रहने देंगे। यहाँ पर मैंने ले ली है लगभग 200 ग्राम प्याज। ये बहुत छोटू मोटू सी प्याज थी इसलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में ली है। आप बड़े साइज़ की ले रहे हैं तो सिर्फ 3 या 4 लेनी है, ठीक है। तो ये छोटी प्याज है तो मैं इसको कट नहीं कर रही हूँ, सीधे डाल रही हूँ ग्राइंडिंग जार में, ये आसानी से पिस जाएगी। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे मिर्च और धनिया। अब हम इसमें डालेंगे 8 से 10 कलियाँ लहसुन की। साथ ही में हम डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा, 2 यहाँ पर तेज पत्ता डाल देते हैं। तो इसको हम तोड़ करके डालेंगे ताकि अच्छे से मसाले में पिस जाए। और पनीर को बिल्कुल रेस्टोरेंट होटल वाला टच देने के लिए इसमें हम डाल रहे हैं 6 से 7 काजू, इससे रिच फ्लेवर आता है, ठीक है। वैसे काजू ऑप्शनल है लेकिन थोड़े से डाल दीजिएगा, अच्छा टेस्ट आएगा। सभी चीज़ों को पीस लेंगे और लीजिए हमारा बिल्कुल देसी अंदाज में मसाला बनके बिल्कुल तैयार है। आज हम देसी वाली सब्जी बनाने वाले हैं जिसको आप उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। मसाले को साइड में रखते हैं। जो टमाटर थे उनको हमने छील लिया है, इनको भी हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे, अच्छे से पीस लेंगे। प्यूरी भी हमारी तैयार हो चुकी है। फटाफट से चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने ली है कढ़ाई। जब भी आप पनीर की सब्जी वगैरह बनाएं तो मोटे तले की कढ़ाई दीजिएगा, उससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें जीरा डालेंगे और यहाँ पर भी हमने 3-4 कलियाँ लहसुन की ली हैं जिसको हमने लंबाई में पतला पतला कट कर लिया है। लहसुन को एकदम सुनहरा भून लेंगे, अच्छे से बढ़िया भून लेंगे। और उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं 1/4 चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और जैसी हल्दी डालेंगे ना तुरंत ही हमें ये जो देसी वाला मसाला है इसको डाल देना है ताकि हल्दी जल ना पाए, क्योंकि मसाले में मिर्च वगैरह सब कुछ है लेकिन हल्दी नहीं थी, तो हल्दी भी हमें इसको डाल देना है। फ्रेंड्स, आपको फिर से याद करा दूं, अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है उसे ज़रूर दबाइएगा प्लीज़, और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। मसाले को हमने बढ़िया से भून लिया है, देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब बस जब मसाला अच्छे से भुन जाए, बढ़िया इससे खुशबू आने लगे, ये देसी मसाला है ना तो इसकी खुशबू बहुत तेज़ होती है, तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर की प्यूरी और टमाटर को भी अच्छे से हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, साथ ही में डालेंगे हम 1/4 चम्मच के करीब गरम मसाला और स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक। अब हमें क्या करना है, इस मसाले की करनी है बढ़िया सी भुनाई।
तो मसाले को ना, इस मसाले को बहुत अच्छे से भूनना ज़रूरी होता है। अगर आपने कम भूना ना तो कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आएगा। इसलिए अगर बिल्कुल परफेक्ट चाहिए कि हाँ देसी अंदाज की हमारी पनीर हो, चाटते रह जाए सब कोई उंगलियां, तो अच्छे से भून लीजिएगा मसाले को। अब इसमें आखिरी में हम पानी डाल देते हैं और बस इसके बाद हम डालेंगे इसमें पनीर। तो सबसे पहले मैं आपको पनीर का टेक्सचर दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है। मतलब फ्राई करने के बाद आपने कभी पनीर को इतना सॉफ्ट नहीं देखा होगा। तो ये सीक्रेट ट्रिक है, आप ज़रूर फॉलो किया करें। उसके बाद पनीर को हल्का हल्का सा दबाते हुए हम इसमें ग्रेवी में डाल देंगे। अब हम 4 से 5 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इस पनीर को पकने देंगे। तो लीजिए हमारी पनीर की सब्जी बिल्कुल तैयार है। बताइए कोई कह सकता है कि इसको हमने मूंगफली से बना के तैयार किया है? एकदम हेल्दी और सुपर डुपर टेस्टी, जिसे भी खिलाएंगे तो उंगलियां चाटता रह जाएगा और आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। तो भाई इसे बनाना तो बिल्कुल बनता है। एक बार आप मूंगफली की पनीर की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। जो दूध वाली पनीर है ना हैवी फैट की, वो खाना भूल जाएंगे। एकदम परफेक्ट रेसिपी है, तो इसे ट्राई ज़रूर करिए। घर पर दूध ना हो, पनीर ना हो, तो इस तरीके से आप पनीर बना के तैयार कर सकते हैं। तो I hope आपको आज की मूंगफली की पनीर की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।